रादे रादे हरे हरे कृष्णा जाई जिनेंद्रा, welcome back to my YouTube चानल, यह हमारे नूमरलाजी सीरीज का second part है जिसके अंदर हम भाग्यांक डिसकस करेंगे, first part के अंदर हमने मुलांक और भाग्यांक किस तरीके से find out किया जाता है एक subscriber का हम already ले चुके है second subscriber का लेना बाकी है chart तो आप अपने birth details इस video के comment section में लिख सकते हैं and we will randomly select one birth detail which will be used as an example chart for our next video so भाग्यांक is nothing but the calculation of your birth date, birth month and birth year इन तीनों को अगर आप add करेंगे और single digit पर लेकर आएंगे तो वो आपका भाग्यांक होगा भाग्यांक वो number है जो आपकी destiny को support करने की कोशिश करता है जैसे कि आप नाम से दिख सकते हैं भाग्यांक आपके भाग्यांक जितना आप अपने भाग्यांक की qualities अपने अंदर invite करने की कोशिश करेंगे लोकी वो उतना ही आपके मूलांख को support करने की कोशिश करेगा इसको एक example के तुरू समझने की कोशिश करते हैं जब आप school के अंदर जाते हैं सभी लोग same uniform पहनते हैं सभी लोग same category के पढ़ाई करते हैं सभी के लिए same teachers होते हैं बट हर एक बच्चे की अलग speciality होती है जो उसका भाग्यांक होता है जिसके वज़े से वो लोगों के बीच में जाना जाता है जो उसकी destiny उसको खीचती है उस तरफ कोई बच्चा sports में अच्छा होगा तो वो जाना जाएगा कि चलो पढ़ाई में तो ये ठीक है अगर आप सल्मान खान का मूलांक और भाग्यांक यहां पर देखने ही कोशिश करें तो सल्मान खान का मूलांक बन जाता है छे और भाग्यांक बन जाता है नौ छे नंबर होता है शुकर का अब वो एक नॉर्मल अक्टर है आप इस तरीक से देख सकते हैं कि जो 6 नंबर है वो Venus का हो गया यह actor है बट वो actor के अंदर speciality किया है वो 9 नंबर की speciality है वो mangal की speciality है अब आप देखेंगे कि नाम भी देखो कि आप भायजान नाम रखा गया है उनका एक dominating personality होना एक king की तरह act करना mangal की सारी qualities देखने मिलेंगी उनकी movies कौन सी famous होंगी दबंग movie famous होई जिसके अंदर लडाई जगडा है military के बारे में कोई movie करेंगी तो famous होगा लडाई जगडा करेंगी तो famous होगा तो आप देखेंगे भाग्यांक वो मूलांक को support कर रहा है यहां पर उन्होंने अपने भाग्यांक की qualities अपने अंदर उतार ली है जो मूलांक जो वो actor है जो वो खुद है उसको support करने की कोशिश कर रही है उसी तरीके से अगर आप नरेंद्र मुदी जी के चार्ट के अंदर देखेंगे तो उनका भाग्यांक number 5 बन जाता है तो अपनी बोली के वज़े से अपनी speech के वज़े से अपने intellectual capabilities के वज़े से आप देखेंगे कि उनका नाम रोशन होगा उसी तरीके से जितना आपका भाग्यांक आपके मूलांक को support करने की कोशिश करेगा उतना ही आप लोगों के बीच में दिख कर आएंगे उतना ही आपको आपना भाग्या support करेगा अगर आपका भाग्यांक एक है तो आपके भाग्या के कारक सूर्य बन जाते है इन simple words आपका भाग्या आपको सूर्य बनाने के लिए आया है आप जीवन के अंदर कोई भी करम के अंदर चले जाएए कोई ना कोई dominating position प्राप्त होगी जहां पर आप self respect के साथ रह पाएंगे भगवान ऐसे लोग कोई ना कोई एक special expector या एक special quality देते हैं जो कोई भी copy नहीं कर पाता वो quality copy की ही ने जा सकती वो अपने आप में इतनी special होती है कि वो इंसान को king बनाने की कोशिश करती है वो इंसान को सूर्य तक पहुचाने की कोशिश करती है अगर यहां पर अमिताब बच्चन की बात करें तो उनका भाग्यांक number 1 होता है KBC के लिए कई सारे Bollywood actors को और approach किया गया था यहां तकी शारुक खान को भी approach किया गया था बट जो तरीके से अमिताब बच्चन ने जो रंग भराये KBC के अंदर कोई और वो quality लाही नहीं पाया क्योंकि वो आवाज के अंदर आपको quality देखने मिलेगी तो जब आपका भाग्यांक नंबर 1 होता है आपको एक ऐसी position मिलती है पूरे industry के अंदर जो shakeable ना हो जहां से आपको कोई हिला ना सके एक quality यहां पर है जिसका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा जो discipline है हमारे astrology और numerology के दुनिया के अंदर लोग इस चीज़ को सही तरह किसे समझते नहीं है कि hard work के कारक शनी देव होते हैं और discipline के कारक सूर्य देव होते हैं सूर्य regularly same time पर उगते हैं और वही time पर उनका ढलना भी होता है तो यहां पर आपको discipline देखने मिलेगा जो centuries का discipline होता है जो सारे के सारे डूग गए और debt लेकर यह invest किया था बाद में अंबानी ने उनकी help की और फिर वो उपर आया that all together is a different story बट जिस चीज़ के बारे में knowledge नहीं है वहां पर अगर आप दिमाग लगाने जाएंगे बिना महनत के या बिना discipline के काम करने जाएंगे आपको जीवन के अंदर एक downfall देखने मिलेगा समझने की बात यहां पर यह है there is no shortcut for becoming a king सूर यह को same time पर उगना पड़ेगा और ढलना पड़ेगा यह process कहीं सालों तक continue होगी तब जाकर आप एक kingly field के अंदर आप आएंगे उसी तरीके से एक number के लिए अपने आपके अंदर discipline को imbibe करना बहुत ज़दा ज़रूरी है अगर यहां पर ego बढ़ गया क्योंकि सूरी है, ego के कारक है तो downfall देखने मिलेगा और usually आप देखेंगे कि number one वाले जो लोग होते हैं 40 या 42 के उमर के पहले जब तक आपके राहू मेचौर नहीं आते तब तक इन लोग को ego देखने मिलता है जीवन के अंदर इसलिए बार-बार downfall देखते हैं और एक उमर के बाद number one अपने आप ही संबल जाता है because as a royal planet आप देखेंगे वो qualities के साथ जच जाना और वो qualities को अपने शरीर के अंदर imbibe करते हुए, balance करते हुए चलना ये number one को बहुत अच्छे तरीके से आता है भाग्यांक एक वाले लोग बहुत ज़दा ambitious होते हैं, hard working होते हैं और एक strong sense of self आपको यहाँ पर देखने मिलेगा Lionel Messi का आपर example लेते हैं तो लोगों को वो 6 number के वएसे देखकर अशा लगता है कि इस इनसान को सारा कुछ बहुत ज़दा easily मिला है और सारा credit यहाँ पर भाग्या को जाता है कि यार यह naturally talented है लोग Messi को naturally talented करके बुलाता है क्योंकि यहाँ पर भाग्यांक number 1 आ गया तो अपने भाग्या से ही वो कही ना कई सूर्या बन गई या फिर उनको कही ना कई वो position पराप्त हो गई बट actual cases में ऐसा होता नहीं है क्योंकि सूर्या discipline के कारके बहुत ज़ादा discipline maintain करना पड़ता है बहुत ज़ादा practice करना पड़ता है तब जाकर आपको कोई ना कोई चीज मिल पाती है बट of course यहाँ पर आपको कोई ना कोई special quality देखने मिलेगी जो इनसान के भाग्यों को सूर्य की जगा पर लाकर रख देती है apart from this father के साथ एक special relationship देखने मिलेगा या तो ऐसे लोग के father famous हो सकते हैं अच्छी position पर हो सकते हैं और अगर अच्छी position पर नहीं है तो जो जातक जिसका भाग्या एक है उस पर father का impact बहुत ज़्यादा होगा अमिता बच्चन की भी case में देखेंगे तो उन्होंने अपने father को बहुत ज़्यादा promote किया उनके father harivan chraibachan बहुत बड़े poet थे तो वो art भी उन्होंने promote करने की काफी ज़्यादा कोशिच की क्योंकि impact कही ना कही था तो number 1 आपके dominating position को बताता है आपके father के साथ relationship को बताता है father के qualities आप imbibe करता है बट overall तरीके से बहुत ही beautiful काम करता है क्योंकि आपका भाग्या आपको इहाँ पर सूर यह बनाने के लिए आपको सबसे ज़ादा dominating position देने के लिए आया है अगर आपका भाग्यांक दो है तो आपका भाग्या चंदरमा से rule होता है अब ऐसे लोग born attention seekers होता है चाहे यह attention seek करना चाहे या नहीं करना चाहे इनकी emotional ओरा इतना दा strong होता है कि अपने आप attention seek करते हैं दो number यानि कि चंदरमा अपने आप में masses का number है यह लोग masses को attract करना जानते हैं क्योंकि यह emotional capacity को समझते हैं सामने वाले दो भाग्यांक के case में आप एक special quality देखेंगे कि इनके मन के अंदर जो emotion है वही emotion आपको इनके चहरे पर जलगता हो दिखेगा यह अपने emotion को fake यहाँ पर नहीं कर पाएंगे कोई दो भाग्यांक वाला अगर गुस्से में है जैसे आप हैं वही लोगों को दिखेगा कोई चंदरमा है वो यहाँ पर आपको मुखोटा यहाँ पर देखने नहीं मिलेगा एक और खास बात इनकी होती है कि जितना यह public के साथ emotionally connect करने की कोशिश करें उतना जीवन के अंदर rise देखने मिलता है जितना परसनल टच करने की कोशिश करेंगे परसनल connect बनाने की कोशिश करेंगे उतना जादा आपको भागय के अंदर rise देखने मिलेगा एक example के तुम समझते हैं मैं Bollywood की बात इसी लिए कर रहा हूँ ताकि आपके लिए resonate हो पाए क्या है और आप वो concept को अच्छतर के समझ में अगर आप Vicky Kaushal की famous होने के पहले के अगर pictures देखेंगे तो आपको ऐसी feel नहीं आपाएगी कि ये Bollywood actor बन सकता है बहुत doubtful आपको feeling आईगी कि आप Bollywood के इसाब से गर देखेंगे तो complexion भी dark है यापर उनका face structure भी तोड़ा सा अलग है अगर वो बिना beard के अगर कोई role करने ही कोशिश करने तो लोग इतना पसंद नहीं करेंगे बट यहाँ पर एक emotional connect था जो लोगों को उनके साथ इतना जादा bind कर देता है कि वो अपने आप generally इंसान को पसंद आने लग जाते है because of his facial expression facial expression बहुत जादा matter करते है आप reels में भी आप उनके देखिए reels के अंदर he dances in a particular way कि वो emotionally connect हो जाता है अपने मजे के अंदर अपने emotion को इतना जादा feel करना कि सामने वाले के भी वो emotions को capture कर पाएंगे वो एक quality आपको देखने मिलेगी second दिल जी दोसांच के case में भी आप देखेंगे तो भाग्यां कि हाँ पर number 2 बनता है he might not be a very good singer इतने कोई बहुत अच्छे singer नहीं है I am also his big fan बट इतने अच्छे singer नहीं है वो जितना उनका नाम हुआ है नाम क्यों है क्योंकि emotional connect लोग के साथ बहुत strong बना हुआ है वो spirituality के बारे में बात करते हैं लोगों के betterment के बारे में बात करते हैं लोगों के emotions को heal करने की कोशिश करते हैं तो number 2 की speciality ये होती है कि ये लोगों के emotions को heal कर सकते हैं जितना आप सामने वाले के emotions को समझने की कोशिश करेंगे उतना आपको जीवन के अंदर rise देखने मिलेगा भाग्यांक दो वालों पर मदर का बहुत बड़ा influence होता है अब आपका भाग्या ही आपके मदर से जाकर जूट दुका है या तो ऐसे लोग अपने मदर जिसे दिखते हैं मदर के अधूरे सपने पूरे करते हैं या मदर की तरफ से कोई ना कोई special quality मिलती है जिस quality को आगे लेकर जाकर ये masses के अंदर famous होता है देखिए यहां पर एक बात आपको sure देखने मिलेगी masses के अंदर ऐसे लोग famous होंगे either for good reason or bad reason reason कोई भी हो सकता है वो planetary placement पर depend करता है बट fame मिलना ऐसे लोग के जीवन के अंदर आपको जरूर देखने मिलेगा चाहे फिर वो छोटे लेवल पे मिले या फिर बड़े लेवल पे मिलेगा हो सकता है कि एक class का monitor बनके famous हो जाए या हो सकता है कि school का headmaster बनके फिर यह famous हो जाए mother की तरफ से कोई ना कोई एक influence आपको जरूर देखने मिलेगा और fame देखने मिलेगा food के साथ एक special connection होता है ऐसे लोग का अभी again coming back to the example जिसका जितना भाग्यांग स्क्रॉंग होगा उतनी वो qualities दिखाने की कोशिश करेगा दिलजीत दोसांज के केस में आप देखेंगे तो उन्होंने खाने के उपर भी एक song बनाय होगा है जितना वो चंद्रमा बली होगा उतना वो सारी qualities दिखाने की कोशिश करेगा तो I don't know the name of the song बट पैसे पूसे वाले भी लो सोचे दुनिया something like this आप सर्च कर सकते हैं वो song को तो चंद्रमा का basically काम ही है कि जो भी qualities अंदर है वो दिखाने की कोशिश करना यह अपने आप में बहुत ज़दा beautiful number है बट यह इंसान को emotionally unstable कर सकता है married life में यह दिक्कत देता है overall तरीके से numerological and astrological match करना शादी के पहले ऐसे लोगों के लिए बहुत ज़दा important है क्योंकि अगर ऐसे लोग emotionally hurt हो पे तो जीवन के अंदर कुछ करने ही पाते क्योंकि emotions भाग्य से connect हो चुका है emotionally जितना stable रहेंगे जितना emotions को समझने की कोशिश करेंगे और सामने वालों को happiness देने की कोशिश करेंगे उतना जीवन के अंदर rise देखने मिलेगा emotional instability इनका सबसे बड़ा weakness हो सकता है अगर आपका भाग्यांग 3 बन जाता है तो आपके भाग्य के मालिकlace भुहस पती देव बन जाते है ये अपने आप में एक राज्यो कारक्स किती है विक्योस अगर आप कुंडिय चेक करेंगे तो नवंभाव के मालिक ब्रुहस पती देव बनते है जो आपके natural भाग्ये के मालिक है तो जो आपकी कुंडली के अंदर natural भाग्ये के मालिक होते हैं वही आपके भाग्ये के अंक में आकर बैठ गए इसका मतलब clear है कि ऐसे इंसान को हमेशा कोई ना कोई divine help मिलती रहेगी आप किसी भी बड़े से बड़े problem के अंदर फज जाएए कोई ना कोई आएगा आपको उस problem से बाहर निकाल जाएगा अब यह depend करता है कि आपकी birth date किस तरीके से आपके भाग्यांग को support करी है और फिर आपका मूलांग किस तरीके से आपके भाग्यांग को support कर रहा है जुपिटर की qualities ऐसे लोग इंबाइब करेंगे जुपिटर is a slow moving planet एक साल से ज़्यादा गोचर होता है जुपिटर का एक राशी के अंदर तो ऐसे लोगों को हो सकता है कि slow success मिले बट इनकी success जो होगी वो continuous दी चलने वाली success होगी लोग downfall नहीं देखेंगे यानि कि अगर 10 step आगे चलते हैं तो एक या दो step ही पीछे आना पड़ेगा फिर से वो 10 step चलेंगे अगर इसका comparison आप करें राहू के साथ तो जो राहू dominated लोग होते हैं या फिर जिनका मूलांक चार हो जाता है भाग्यांक चार हो जाता है हो सकता है कि एक साल के अंदर करोड़ पती बन जाए बट दूसरे साल के अंदर रोड़ पती बन जाए तीन नंबर के अंदर आपको ये चीज नहीं देखने मिलेगी हमिशा कोई ना कोई divine support रहेगा हो सकता है और अपने आप में ब्रुहस्पति की और मर्कुरी की यूथी एक बहुत positive यूथी है तो अपने knowledge के कारण, अपने speaking skills के कारण, अपने जुबाडू techniques के कारण और उसके अंदर भी भाग्या का साथ मिलने कारण इंसान बहुत fast आगे बढ़ेगा उसी तरीके से अगर मूलांक किसे का 2 हो जाए और अगर भाग्यांक 3 हो जाए तो अपने आप में गज के सरी योग बना देता है दो नंबर चद्रमा का है, तीन नंबर ब्रुहस्पति का है ऐसे cases में भी आपको मदर से कोई ना कोई support देखने मिलेगा यहाँ पर एक example के तुर समझने ही कोशिश करेंगे रजनी कांथ के अगर आप देखेंगे बात तो 12 तारिक उनकी birth date होती है इसका मतलब 3 उनका मूलांक होगा और उनका भाग्यांक भी हाँ पर 3 बनता है तो यह अपने आपने एक और राज होगे कि जब मूलांक और भाग्यांक सेम हो तब वो जो quality है वो quality शरीर के अंदर बहुत ज़ादा बढ़ जाती है वो तत्व शरीर के अंदर बहुत ज़ादा बढ़ जाता है तो Jupiter, Jupiter यानि भगवान को भी represent करते हैं तो आप देखेंगे south में उनके मंदिर भी है क्योंकि this is purely Jupiterian energy बहुत struggle दिया, slow success दिया बट ऐसा success दिया जो कभी कोई ले नहीं सकता वो एक legacy create करने वाला success होता है क्योंकि यह optimism को represent करता है और यह style को represent करता है इसके पीछे एक छोटी सी story भी है जो मैं आपको कहना चाहूंगा जो यह Jupiter की quality आपको बताने की कोशिश करेगी कि Jupiter कितना optimistic planet है अपने आपके अंदर Rajnikant मूवी में किस तरीके से select हुए उन्होंने यह interview में भी कहा था कि वो bus conductor का का काम करते थे और उनकी एक style थी cigarette पीनेगी जो वो movies के अंदर भी पिता है शिवाजी तर बॉस में आप देखेंगे कि cigarette को roll करके और फिर डारेक्ट वो अपने मूग के अंदर फसा के पीना there is some technique he used to do तो एक director थे कोई तो जो वो bus के अंदर बैठे हुए थे तो वो भाग्ये को support करती है अगर मूलांक यहाँ पर support कर रहा है तो अच्छी बात है अगर मूलांक यहाँ पर support नहीं कर रहा है तो हो सकता है late success मिले बट success जरूर मिलता है ऐसे लोगों को भाग्यांक 3 का सबसे best part यह है कि इनके अंदर self-esteem बहुत जादा होता है आप बाकी सब numbers को excited रखो और Jupiter के तीन number को excited रखो self-esteem आपको तो भी जादा देखने मिलेगा optimistic होते हैं और inspiring होते हैं कैसे भी situation के अंदर हो यह बताने की कोशिश सामने आले को यह करते हैं कि मैं सई situation के अंदर हूँ कभी बताने की कोशिश नहीं करेंगे कि मेरा भाग्य मेरा साथ नहीं दे रहा है मैं बहुत अदर struggle कर रहा हूँ जो है उसके अंदर खोशी ढूणना और खोशी ढूणने के साथ-साथ उसके लगातार काम करते रहना देखिए एक बात को यहाँ पर समझना important है जो negative trait की तरह भी काम कर सकता है Jupiter आप देखेंगे दशम बाहो के अंदर debilitate होते हैं यहाँ पर करम करना बहुत ज़दा important है यह लोग कहीं बार इतने खुश मिजाज हो जाते हैं और कितने लख पे उपर depend हो जाते हैं कि करम करना कहीं बार रह जाता है कि सब कुछी नसीब पर छोड़ दिया ऐसा आपको नहीं करना है करम आपको करते रहना है क्योंकि शनी देव भी आगर आपको bless करेंगे अगर आप करम करेंगे तब ही आपको जाकर success मिल पाएगा तो करम करते रहना है procrastination का habit यहाँ पर आपका नहीं होना चाहिए obesity का problem आपको number 3 के अदर देखने मिल सकता है otherwise बहुत ज़्यदा knowledgeable होते हैं लोगों के साथ knowledge share करने की पूरी कोशिश करते हैं और इनको करनी पी चाहिए अगर आपके अंदर ये qualities नहीं है यहाँ पर body नहीं है तो आप अपने भाग्यों को rise करने की कोशिश करेंगे आपके दिमाग से आपकी बोली से आपकी इंदरियों को यूज करते हुए क्योंकि dominating जो इंदरिया है वो आपके face के उपर ही होती है इसको in detail समझने के कोशिश करते हैं इहली इंदरियों जो होती है शब्द के जिस तरीके से आप बोलते हैं किस तरीके से आप लोगों से बात करते हैं दूसरी है स्पर्ष यानि कि touch किस तरीके से आप feel कर पाते हैं तीसरा होता है रूप किस तरीके से आप लोगों का रूप देख पाते हैं यानि कि vision चौता है रस किस तरह की से अप test कर पाते हैं चीजों को और 5 है गंध के किस तरह की से स्मेल करते हैं तो आप तेखेंगे 4 dominating इंडरियों की जो organs है वह आपके चेहरे पर ही हैं जसे आप चीजों को feel कर सकते हैं तो ऐसे लोग जो होते हैं इंद्रियों का यूटिलाइजेशन करके अपने आपके भाग्यों को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, यानि कि शब्द यूज करेंगे, अपनी बोली के थुरू, मार्केटिंग के थुरू, हो सकता है कि कोई ना कोई इनके अंदर बीट बहुत अच्छे singers हो सकते हैं, बहुत अच्छे वक्ता हो सकते हैं, multiple qualities आपको इंद्रियों को यूज करते हुए देखने मिलेगी, जिससे ही अपना भाग्याराइज करेंगे, और ये common quality आपको हर एक चार नंबर के अदर देखने मिलेगी, यहाँ पर सबसे ज़्यादा dominating quality हो बढ़ आप देखेंगे, अपनी बोली के वैसे इतना जादा famous हो जाना हूँ, अपरा विन फ्रे की अगर बात करें, तो शी इस अलसो वन अफ दे बेस्ट टॉकिंग लेडीज, बहुत बड़ा उनोंने शो किया था, बहुत सारा उनों डोनेशन भी किया है, सबॉडिनेट लोगों के लिए, तो उनके अंदर भी आप देखेंगे कि बोली की जो एक ताकत है, वो बहुत जादा है, उसी तरीके से चार नंबर वाली जो रोग रहते हैं, उनकी बोली के अंदर बहुत अच्छी ताकत होती है, बहुत अच्छे marketing और sales के अंदर बहुत अच्छा काम कर सकते हैं, बाग्यांक चार वालों को सडन नेम फेम मिलने का पूरा-पूरा योग बनता है यहाँ पर, देखिए समझने की बात यह है कि राहु देव जो वो शनीवत है, शनी की तरह काम करते हैं, बड़ सिफ फरक इतना है कि वो short cuts लेते हैं, at the same time इंसान को सडन फेम देते देगा, तो राहु वाले लोगों के लिए यह एक हार नहीं माननी है, शनीवत qualities यहाँ पर आपको अपने अंदर imbibe करने की कोशिश करनी है, जितना आप काम करने ही कोशिश करेंगे, वो एक ही दिन आएगा जो सब कुछ बलट के रख देगा, देखिए चार नंबर के आपको quality देखने मिली की, गैंबलिंग की, और यह सोचेंगे कि मैं मेरे भाग्य को बहुत suddenly rise करने की कोशिश कर दूँ, या फिर गैंबलिंग कर लो, stock market के अंदर पैसा लगा दूँ, यह मूलांक और भाग्यांक दोनों के अंदर आपको देखने मिल सकता है, यहाँ पर आपका भाग्यांक चार हो जाता है ना, तब आपके मूलांक को वो हर तरीके से effect करता है, at the same time मूलांक की qualities भी यहाँ पर ले लेता है, तो for example किसी का मूलांक एक हो गया और भाग्यांक यहाँ पर चार हो गया, तो ऐसे इंसान के अंदर ego बहुत जादा होगा, क्योंकि वो भाग्या को अब ego के थुरू भी राइस करनी कोशिश करेगा, because राहु के अंदर एक absorption की quality होती है, at the same time एक number आपके father का, father को भी वो problem दे सकता है, उसी तरीके से कितने numbers के थुरू वो राहु का number आ रहा है, वो भी देखना जरूरी है, जैसे for example किसी का अगर एक number है और अगर वो 28 case से बन रहा है, तो यहाँ पर 8 number है वो राहु का दोस्त है, क्योंकि शनी देव और राहु देव यहाँ पर मित्रग रहा है, तो यहाँ पर यह अच्छे तरीके से काम करेगा, इतना problem नहीं देगा, बट अगर यह normal एक किसी का birth रिट हो जाता है, addition नहीं, purely अगर किसी क कर रहा है राहु को, एक number यहाँ पर support नहीं कर रहा है, तो problem देखने मिलेगा, उसी तरीके से combination को यहाँ पर derive करना बहुत ज़दा important है, end result पे आने के लिए, बट मुटा मुटा अगर बात करें, चार अगर आपका भाग्यांग है, तो sudden चीज़े देखने मिलेगी, give up नहीं क करना है, success आपको मिलेगी और sudden ही success मिलेगी, बट continuous महनत यहाँ पर करते रहना चाहिए, चितना strong मूलांक होगा, उतना ही strong भाग्यांग भी होगा, यहाँ पर आपको या तो major success देखने मिल सकता है, या तो major failure देखने मिल सकता है, तो balance रहना यहाँ पर बहुत ज़दा आपने instagram पर, youtube पर कई सारे लोगों को बोलते हुए सुना होगा, अभी जो million है रहे, पर अगर आप उन्हें बोलेंगे कि आज अगर आपको zero rupees पर लाकर रख दिया जाए, या फिर zero dollars पर लाकर रख दिया जाए, तो भी क्या आप उतना fast grow कर पाएंगे, वो बहुत confidently yes बोलते हैं, जब आपका भाग्यांक 5 होता है, तो आपको अपने भाग्य के थूरू वो सारी skills सीखने मिलती हैं, जो दुनिया के अंदर survival के लिए necessary है, तो ये लोग अपना जो भाग्य है, वो skills के थूरू develop करने के कोशिश करते हैं, apart from this, अगर आप numerology के अंदर देखेंगे, एक से बहुत बड़ा बून है बिजनेस के लिए, तो ये लोग हर टाइप के बिजनेस के अंदर successful हो सकते हैं, of course यहां पर देखना पड़ेगा planets के अनुसार, कुंडली में के कौन सा बिजनेस इनको करना चाहिए, बट मोटा मोटा आप देखेंगे के multiple businesses में इन लोगों की entry होती ह बर हर जगा से इनका relationship अच्छा रहता है, इसका सबसे अच्छा example आप देखेंगे नरेंदर मोटी जी जिनका भाग्यांक 5 बनता है, बोली बहुत अच्छी है उनकी, अब यूकरेन के president भी उनको congratulate कर रहे हैं, प्रदान मंतरी बनने पर at the same time रश्या के president जो है वो भी उनको congratulate कर रहे हैं, तो दोनों जगा से उन्होंने relationship maintain करके रखा है, diplomatic relationship, yet a sweet relationship, मतलब किसी को किसी के प्रती खराब नहीं लग रहा है क्योंकि एक maintain करके रखा हुआ है चीज को, तो सबसे बड़ी बात जो है भाग्यांक 5 की, कि relationship maintain करना, at the same time अपनी skills और अपनी tactics को use करकर जीवन में आगे बढ़ना, पर कहीं बार जो आपकी strength है वही आपकी weakness की तरह भी काम कर सकती हैं, कहीं बार ये लोग अपनी बोली के अंदर इते हैं ज्यादा sarcastic हो जाते हैं, क्योंकि 5 की quality बार बार उनको push कर रही है, उनको ऐसे लग रहा है कि वो अपना नाम बनाने की कोशिश कर रह है, और छटे बाव का जो mercury है, वो वर्गो का mercury है, वो समझदार है, वो technically सोच कर बोलता है, तो यहाँ पर आपको दोनों की qualities को balance करने की ज़रूरते नहीं, तो कहीं बार आपकी sarcastic होने वह ऐसे आपकी relationship खराब भी हो सकते हैं, और लोग आपसे दूरी भी बरतराज कर सकते है आप जितना young रहने की कोशिश करेंगे, उतना ही भागया आपका साथ देगा, चाहे फिर वो workout करकर हो, अपनी body को fit रकर हो, या फिर अपनी उमर से कम लोग के साथ रहे कर अपने विचारों को develop करना हो, देखिए एक बहुत अच्छी remedy है, जो भागयांक 5 वालों के लिए का समझने की कोशिश करेंगे, उधर काम करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आपको भागया का साथ तभी मिल पाएगा, जब आप youngsters को सुनेंगे और उनके ideas पर काम करेंगे, देखिए बुद एक बड़ा ही चंचल प्लानेट है, उसको हर एक जगा पर काम करना है, तो आप का ही business करते हैं आगे जाकर, जादा समय तक job नहीं कर पाते हैं, क्योंकि यह बहुत जल्दी वो skills को सीख लेते हैं, कि बहुत पैसा किस तरीके से कमा रहा है, अगर यहाँ पर मूलांक इस number को support कर दे किसी भीवे के अंदर, यानि कि 3 अगर मूलांक हो जाए, 2 अगर आपका म पैसा कमाते हैं, early age में पैसा कमाते हैं और अपने सारे शौक पूरे कर पाते हैं, इसको example के तरू समझते हैं किस तरीके से number काम करता है, for example, दो लोग है, एक भाग्यांक छे वाला है, और एक कोई और भाग्यांक छे वाले को जो opportunities मिलेंगी, वो बहुत ज़्यादा fast होंगी और सेम काम कर रहें दोनों, तो भी ये भाग्यांक छे वाला होगा, इसको higher position जल्दी मिलेगी, और ये जल्दी पैसा कमाना शुरू करेगा, और बड़े amount में पैसा कमाना शुरू करेगा, बले ही दोनों का काम सेम हो, बले ही दोनों की company सेम हो, बट कुछ ना कुछ ऐसा वाके भाग्या के थुरू पैसा मिलना, देखिए, शुक्र जो आपके वैभव के कारक है, वही आपके भाग्या में आकर बैठ गए तो आपके भाग्या के थुरू आपको वैभव मिलना, ये ही सेम situation अगर आप देखेंगे तो विराट कोली के life में भी आपको देखने मिले आप सेम काम के लिए जाधा चार्ज कर सकते हैं और जाधा पैसा कमा सकते हैं इजी वे के अंदर, दूसरी बात यहाँ पर देखेंगे जीवन के अंदर constant struggle शुरू रहता है ऐसे लोगों के, ये लोग struggle से बाहर नहीं निकल पाते, यहाँ पर आप वो same story imagine करने के कोशिश ये जीवन के अंदर आपको अकसर देखने मिलेगा और struggle हमेशा चलता रहता है क्योंकि इनकी भूक बहुत जाधा होती है, शुकरा चाहर का अगर आप लाइफ देखेंगे तो उन्हें पहले इतने सालों की साधना की, शिव जी को प्रसंद नहीं किया, फिर वो दैत्यों के गिव अप नहीं करना, और continuous लग रहे ना ये number 6 की आदत होती है, विराट कोली की case में भी आप सेम देखेंगे कि बीच में 5-6 साल का जो span था वो अच्छा नहीं था, बट continuous लग रहे है, और यही चीज इनको आगे जाकर success देती है, शुकरा चाहरे कि life से काफी कुछ आप relate क करेंगे भाग्यांक 6 के बारे में, अपार्ट फ्रम दिस, जैसे ही इनके जीवन के अंदर कोई महिला आती है, जीवन बदल जाता है पूरे तरीके से, अब अच्छे वे में बदल सकता है, खराब वे के अंदर भी बदल सकता है, और वो महिला आपकी mother भी हो सकती ही, आपकी important role play करती है माता जी का यानि की दुर्गा मा हो गई लक्षमी माता हो गई सरस्वती माता हो गई माता जी का बहुत अच्छा आशिरवाद होता है ऐसे लोगों पर निरंतरी लोग डेवलब करते जाते हैं बट स्ट्रगल का जो हिस्सा है वो खतम नहीं होता इसी लिए ऐसे लोगो स्ट्रेस को और अपने काम को बैलेंस करना जीए क्योंकि कितना भी आपको मिल जाए जैसे शुकराचारे भी आप देखेंगे माइतलोजी में वो थके नहीं थे काम करते गएते ये भी लोग काम करते रहते हैं जिसके वेसे इनको हेल्थ क्या इशूस इन फ्यूचर जाकर देखने मिल सकता है भाग्यांक छे वालों को अच्छे से अच्छे पर्फियूम्स यूज़ करने चाहिए अगर ये नाच्रल बेस के जो पर्फियूम होते हैं वो यूज़ कर पाए तो आपको देखने मिलेगा भाग्या के अंदर वृद्धी हो रही है आपर कईना के अट्रैक्शन बहुत अच्छे तरीके से बन पा रहा है ये मेरा उब्जर्बेशन है आप मुझे कॉमेंट सेक्षन के अंदर बताएगे क्या मैं सही कह रहा हूँ बहुत जल्दी होना पड़े बड़ भगवान का आशिरवाद रहता है तो मटीरियस्टी के लिए लोग अच्छा करते है रिलेशनशिप के अंदर कंटिन्यूसली अपस और डाउन होते रहना ये आपको जरूर देखने मिलेगा बहुत फ्यू केसी होते हैं भाग्यांक 6 के अंदर जहांपर रिलेशनशिप में आपको अपस और डाउन्स नहीं देखने मिलते है वो positively काम करते है बाकी मोटा मोटा कल्यूक चल रहा है आप देखेंगे कोई भी रिलेशनशिप स्टेबल नहीं रह पाता है तो रिलेशनशिप के अंदर ups and downs होने के वैसे depression और anxiety का problem देखना बहुत सौम्मी होते हैं ऐसे लोग और जीवन की कठोरता जो होती है जिस तरीके से लोग इनको treat करते है बाद में आगे जाकर ये शुक्राचारिय बनते हैं या कि दिमाग से शातिर बन जाते हैं overall तरीके से material success बहुत अच्छा है बाकी चीजों को अगर balance करके चलें तो पैसा लोग कहतें के खुशी नहीं देता बट इनके लिए वो opposite तरीके से काम करेगा अगर ये अच्छे तरीके से अपने money का utilization करेंगे traveling में कोई नई skill सीखने के अंदर तो बहुत जदा satisfied रह सकते हैं life में अगर आपका भागया अंक साथ है तो आपके भागया के मालिक केतु देवता बनते हैं यहाँ पर clear मतलब इसका है केतु आपके past को represent करते हैं और आपका भागया आपके past के साथ जाकर जुड़ चुका है ऐसे जो लोग होते हैं इनका purpose of life बहुत clear होता है कि यह बचपन से ही अपने purpose of life को follow करना शुरू कर देते हैं यहाँ पर और इनको काम निरंतर करना पड़ता है देखिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ body है यहाँ पर head नहीं है तो ऐसे इंसान को work put in करना पड़ता है बटे इनको ज़रूर result मिलता है क्योंकि purpose of life बहुत ज़दा clear है for example ऐसे जो लोग होता है पिछले जनम में इननों किसी चीज़ के लिए बहुत ज़ादा महनत करी और जब फल प्राप्ति की बारी आई जब कुछ चीज़ भोगने की बारी आई तब इनकी death हो गई और next जो जनम हुआ वो सारा फल को इकटा लिख रहो तो इनको बहुत अच्छे और बहुत जल्दी results इनको मिल सकते है बहुत possibility यहाँ पर बनती है देखिए केतू cuts के कारक है detachment के बाद यहाँ पर result देखने मिलेगा कि कोई ना कोई खराब event पहले होगा और फिर sudden fame, sudden success इनको देखने मिलेगा फिर इनको भागय का साथ देखने मिलेगा टेलर सुट की अगर यहाँ पर बात करें तो वो भी number 7 होता है उनका भागयांग तो यह राहु केतु की एक यूती हो जाती है जो अपने आपको balance कर देती है यह one of the biggest राजयोग कहलाता है same चीज आप करण जोहर केस में भी देखेंगे उनका जो मूलांग है वो 7 और भागयांग है वो 4 है तो जब 7 और 4 का यह combination बनता है कि यह सारा कुछ temporary है तब body के अंदर से energy बहुत fast flow होना शुरू हो जाती है यह आप दोनों के cases में देखेंगे जैसे कि करण जोहर के case में जैसे ही उनके father की death हुई उन्होंने अपनी company dharma production संभालना शुरू कि अब बहुत बूम करिया बट father की death पहले हुई टेलर सुट के case में देखेंगे पहला उनका जो break up हो था बहुत ज़ादा traumatic था प्लस उन्होंने bullying भी बहुत सारी face की बचपन के अंदर और फिर उनको sudden rise देखने मिला बहुत ज़ादा imaginative होते हैं अच्छे researcher होते हैं flow of energy बहुत अच्छा होता है ऐसे लोगों के अंदर अगर गाने लिखने हैं बैटे तो बहुत fast गाने लिख पाएंगे जिसे Taylor Swift की अगर बात करें तो she's a very very good writer काफी सारे अच्छे अच्छे बड़े-बड़े singers के लोगने ने गाने लिखें उनके लिए डिफिकल्ट नहीं होता है because कोई filter नहीं है यहां पर बीच में there is no rahu in between तो जो भी energy बताने की कुशिश कर रही है बस वो लिखते जा रहे हैं बहुत अच्छे artist बनते हैं बहुत अच्छे researcher बनते हैं बहुत अच्छी इनकी imaginative reality होती है creative होती है बहुत अच्छे तरीके से काम करता है जो भी यह चाहते हैं मन से अगर यह universe को बताने की कोशिश करें universe इनके साथ connect करने की पूरी-पूरी कोशिश करता है वन आफ दे मोस्ट ब्यूटिफुल नमबर्स बट detachment आपको life के हर एक sector के अंदर देखने मिलेगी और बार-बार देखने मिलेगी जब जीवन के अंदर कोई बड़ा phase आने वारा होगा आपको detachment देखने मिलेगी भग्यांक सांत वालों के case में आपको एक चीज हमेशा comment देखने मिलेगी imagination और healing इनके profession का वो एक हिस्सा होती है ये किसी feeling और किसी emotion को बहुत ठोस तरीके से सामने रखना जानते हैं क्योंकि यहां पर कोई filter नहीं होता कोई भी mixture नहीं होता देखिए कि मा जब आपसे प्यार करती है तब उसके अंदर आप देखिए कि कोई वो आपके लिए कुछ भी कर सकती है सभी प्यार से वो अलग होगा तो केतु का प्यार वैसा होता है क्योंकि वहाँ पर दिमाग नहीं आता वहाँ पर worldly चीज़े नहीं आती वो सोचता ही नहीं कि मुझे सामने वाले से क्या हसिल करना है तो ऐसे लोग creativity के अंदर बहुत अच्छा काम करते हैं क्योंकि पूरा पूरा देने का यहां पर भाह होता है अभी आप Taylor से उसके concert के अगर बात करें तो particular emotion पर काम करना यह चाहे आपको मूलांक में देखने मिले या भाग्यांक के अंदर देखने मिले एक quality देखने मिलेगी अरेजिट सिंग आप देखिए 25 नमबर वो हो जाते है तो उनका मूलांक 7 नमबर बढ़ाता है लोग रोते हैं emotionally connect कर पाते हैं तो अगर आपको कुछ बहुत बढ़ा करना है masses के लिए करना है जहां से लोग आपसे बहुत अच्छे तरीके से connect हो पाएं तो आपको ये 7 नमबर की quality आपके अंदर चाहिएगी meditation से लेकर ब्रह्मविद्या से लेकर रेकी से लेकर ये सारी चीज़े इन लोग को करनी चाहिए ताकि अपने आपको balance कर पाएं क्योंकि देखिये यहां पर आप बहुत ज़्यादा receptive भी हो गये हैं अगर आप देने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको मिलेगा भी बहुत कुछ या फिर उसके problem की feeling रहता है जिसके से वो stressed रहता है तो अपने inner circle को संबाल के रखिए कि जिससे आपको बात करने चाहिए उन ही से बात करिए और जिससे आपको लगता है कि बहुत जादा negativity आ रही है अपने आपको cut off करने की कोशिश करिए अपने आपकी privacy maintain करने कोशिश करिए ने तो लोग आपका फाइदा उटेंगे हर कोई आपसे बात करना चाहेगा चाहे फिर ये मूलांखो या भाग्यांखो ये 7 नंबर की आपको एक special quality देखने मिलेगी अपार्ट फ्रॉम दिस अगें coming back to the point एक चीज जो regularly करने चाहे वो meditation है उसी से आपको शान्ती मिल पाएगी अगर आपका भाग्यांख 8 है तो आपके भाग्या के मालिक शनी देवता बनते हैं देखिए यहाँ पर एक concept आपको simply समझ जाना चाहे कि आपका करम है वही आपका भाग्या है तो आपको simply कहते हैं कि आपको करम करना है तब ही आपको भाग्या देखने मिलेगा ऐसे लोगों को जीवन के अंदर कई बार धोके खाने के बाद भाग्या देखने मिलता है फर्स टू त्री बिजनसेस फेल होते हैं चीटिंग होने के पूरे चांसिस बनता है तेखिए बाग्या आठ के साथ प्रॉब्लम यह है कि जीवन के अंदर हर एक का कभी ना कभी मनोता है कि मैं चोटा मोटा शॉटकट लेकर काम करने के कोशिश करूँ कभी कोई स्टॉक मार्केट कर लूँ इनके साथ काम नहीं हो पाता अच्छे तरीके से बिकाज जहां पर भी इन्वेश्ट करने की कोशिश करते हैं भाग्या कमाली की करम के अंदर आकर बैठा है और अगर उसके अंदर करम नहीं क्या तो भाग्या साथ नहीं देगा मतलब किसी के साथ अगर पार्टनर्शिप के अंदर आए और सिर्फ एक स्लीपिंग पार्टनर्शिप लेगी तो सामने वाला का बिजनस भी डूब जाएगा यहाँ पर तो जब कोई और मूलांक या भाग्यांक किसी आठ नमर वाले के साथ पार्टनर्शिप करने की सोचे तो उसके भी दिमाग में होना चाहिए कि अगर मैं आठ वाले के साथ अगर पार्टनर्शिप कर रहा हूँ और अगर यह वर्क पुटिन नहीं करेगा तो मेरा भी बिजनस यहाँ पर डूबने की चांसेज होते हैं शनी दिव आपको तभी ही रिजल्ट देंगे जब आप करम करेंगे फादर के साथ यहाँ पर प्रॉब्लम देखने मिल सकती है भले ही फादर के पास कितनी भी प्रॉपर्टी हो आपको थोड़ा कम हिस्सा मिले या फिर आपको हिस्सा ना मिले यहाँ पर यहाँ पर यह दे शनी तो दोस्त हैं बटे सेम टाइम वो करम के अंदर जुड़ते जा रहा है तो वो शनी देव अपनी डायरी में लिखते जा रहे है और फिर जब उसका रिजल्ट आएगा तो आपको और भागय के अंदर कमी देखने मिलेगी तो चीटिंग ना करनी है और लोग के साथ साथ बादन रहना है यहां पर भागयांक आट के अंदर इंबैलेंस देखने मिलेगा स्पेरिश्वालिटी और मटिलीलिजम यह लोग स्पिरिश्वल भी होते हैं और यह लोग बैलेंस नहीं कर पाते कही ना करें for example अगर ये कोई करम कर रहे हैं किसी service के अंदर है तो कहेंगे कि यार चल मैं तरह काम free में कर देता हूँ और जहांपर spiritual होने की बारी आएगी कोई गुरू की बारी आएगी और वो सही भी होंगे तो भी ये सोचेंगे दस बार पैसा देने से यार जाने दे शायद इन पर बरोसा ना करें तो ये दोनों के बीश में imbalance देखने को यसे problem देखने मिलता है जब आठ भाग्यांक वाले को गुस्सा आता है वो गुस्सा कोई नहीं जल सकता ना कि 9 नमबर भी वो गुस्सा नहीं जल सकता आठ का जो गुस्सा होता है वो ऐसा गुस्सा होता है जो सिर्फ आज नहीं रहेगा नाक वाला गुस्सा नहीं होता है वो मन के अंदर धर्श जाता है अगर इनको किसे पर गुस्सा आ गया तो ऐसा लएगा 20 साल तक उसी पर गुस्सा कर रहे है मतलब deep-rooted hate लेकर बैठ सकते हैं revenge लेकर बैठ सकते हैं और ये इनके जीवन के अंदर एक बहुत बड़ा downfall face करवा सकता है इने तो make sure करें कि आप तुरंत forgive करना सीखिए विकाज अगर आप forgive नहीं करेंगे तो ये आप ही को problem देगा तो मन के अंदर continuously revengeful attitude चलते रहना ये बहुत बार दिखा गया है भाग्यांक art के अंदर देखिए सारी चीज़े हैं आपर खराब नहीं है अच्छी चीज़े भी हैं भाग्यांक art के बारे में क्योंकि ये long term success देता है इनसान को एक ही vision के साथ अगर आप एक ही direction में continuous काम कर रहे हैं तो success आपको मिलेगा बट ऐसे लोगों को जल्दी काम करना शुरू कर दिना चाहिए practical studies पे इनका ज्यादा ध्यान होना चाहिए अगर आपको पता है कि आपका भाग्यांक या मूलांक art है तो ऐसे field के अंदर जहाए हैं जहांपर hands-on काम जैसे अगर आप mechanical engineer करना चाहते हैं तो तुरंथ internship ले लीजिए कोई company के अंदर या फिर किसी गाड़ी वाले के यहां पर जाकर काम करना सीखे जितना practical sessions अपनी जीवन के अंदर imbibe करने ही कोशिश करेंगे उतना जल्दी आपको life के अंदर success देखने मिलेगा अगर आपका भाग्यांक 9 है तो आपके भाग्या के मालिक मंगल देवता बनते हैं कुछ लोग इस number को positively लेते हैं कुछ लोग इस number को negatively लेते हैं मैं इस number को completely positively लेता हूँ क्योंकि ये experience का number है आप जो भी इस धर्ती पर experience करने आए सब कुछ आप से खुद से जुड़ा है लगन का मालिक कौन होता है? मंगल होता है ये number आपको हर एक चीज experience करवाता है जिस भी field के अंदर आप है directly आपको वो job नहीं मिल पाएगी आपको उसके आसपास के पहले काम करने पड़ेंगे और फिर ही जाकर आपको अपनी desired job मिल पाएगी इसको एक example के तुरू समझते है for example कोई teacher है अब उसको maths का teacher बनना है तो पहले उसको maths की opportunity नहीं आएगी पहले geography सिखाएगा फिर थोड़ टाइम social study सिखाएगा फिर उसके बाद में हो सकता है कुछ कोई और subject सिखाएगा और फिर जाकर उसको math के अंदर opportunity मिले और फिर maths के अंदर बड़ा नाम करना तो पहले struggles देता है बट यह struggles short term होते हैं जिससे आप सीखते हैं और अपने आगे के काम के अंदर बहुत जदा बहतर काम आप कर पाते हैं तो यही चीज आपको भाग्यांक 9 में हर एक जगा पर comment देखने मिलेगी जैसे अक्षय कुमार की अगर बात करें तो भाग्यांक 9 बनते हैं martial arts सिखा acting सिखी modeling सिखी हर type की आपर movies की comedy के genre के अंदर भी काम किया action के अंदर भी काम किया social work के अपर भी movies की आप देखेंगे कि अपनी personality को पूरी तरीके से निखारने का काम आपको number 9 देता है यही आपको अरिजित सिंग के case में भी देखने मिलेगा अरिजित सिंग भी भाग्यांक number 9 होता है production के अंदर काम किया singer की तरह काम किया composer की अंदर काम किया instrumentalist की तरह काम किया फिर success देखने मिला आईश्यमान कुराना again number 9 आप देखेंगे पहले radio jockey की तरह काम किया फिर roadies किया काफी सारे shows किये इधर उधर के फिर hosting भी किया काफी सारे shows किये फिर जाकर actor बने but at the end of the day आप देखेंगे ये तीनो personalities के बीच में एक चीज़ कॉमन है कि कोई ने replace नहीं कर पाया अक्षे कुमार एक ऐसे टाइप की films करता है उसे कोई replace नहीं कर सकता आरेजित सिंग को सवाल इने उठता और आयुश्यमान कुराना भी आप देखेंगे कि नहीं मुवी आईगी लोगों से देखना पसंद करेंगे क्योंकि उसका past experience बोलता है number 9 आपको short term struggles देकर फिर long term success देता है जितनी आपकी body fit रहेगी उतना ही आप अच्छा result जीवन के अंदर देख पाएंगे आपका body आपके भागय के साथ direct related है जैसा तन वैसा मन इन लोगों के लिए perfectly suit होता है यह वही attitude के लोग होते हैं जो room के अंदर आकर कहते हैं that I am the most hard working man in this room और यही attitude आपका होना भी चाहिए वैसा ही aggression आपको maintain करना पड़ेगा तभी जाकर आप success face कर पाएंगे because आप देखेंगे जीवन के अंदर जो आपको छोटे-छोटे struggles मिल रहे है अगर आप उसी के अंदर हार गए तो फिर आगे वो success आप देखने ही पाएंगे तो struggles तो देता है but at the same time यह आपको success भी देता है देखिए number 9 अपने आप में बहुत ही spiritual number है यह आपकी base की energy को represent करता है आपकी neave की energy को represent करता है जब यह लोग जो चाहते हैं वो पराप्त कर लेते हैं उसके बाद यह अपने आपको settle down करने की कोशिश करते हैं और spiritual बनने की कोशिश करते हैं तो आप देख रहे हैं इस number के अंदर सारे adventures है life के starting के अंदर struggle भी है फिर जो मन चाहा काम किया वो काम भी किया सारे fields को explore भी किया at the same time आकर आप spiritual भी हो गए क्योंकि इसके बाद फिर से जो counting है वो 1 से शुरू होती है 9 की एक और खास बात है कि 9 के अंदर आप कोई भी number add अगर करेंगे तो वो फिर से 9 पर आएगा 9 के अंदर अगर आप 6 add कर दिये तो 9 plus 6 is equal to 15 1 plus 5 is equal to 6 तो फिर से 6 पर ही आगया तो जो भी number आप 9 के अंदर add करेंगे वो फिर से उसी number पर आ जाएगा यानि कि आप इन लोगों को प्यार देंगे तो आपको प्यार देखने मिलेगा और अगर आप इन लोग पर गुसा करेंगे तो आपको डबल गुसा देखने मिलेगा ये number बहुत ज़दा straightforward होता है कहीं बार इनकी बोली के वैसे आपको problem देखने मिल सकती है harshly बोलना या फिर अपने आपको सही तरीके से express नहीं कर पाना और गुसे के थुरू express करना आपकी commanding speech हो सकती है जिसको ऐसे problem देखने मिल सकता है apart from this as a bhagyank ये बहुत अच्छे तरीके से काम करता है आपको सिर्फ continuously struggle करना आना चाहिए और वो hustle के थुरू enjoy करना आना चाहिए because वो एक enjoyable hustle होता है वो Saturn जैसा hustle नहीं होता है आपको easily success है Mars is a fast moving planet तो I hope आपको ये भागyank की series पसंद आई हो और आपको कुछ ना कुछ इससे सीखने मिला हो अपने birth details comment के अंदर लिखना ना भूलिए for the next video जिसके अंदर हम numerology और astrology का amalgamation करके किस तरीके से आप purpose of life पर आ सकते हैं या major predictions कर सकते हैं उसके बार में बात करेंगे रादे रादे हरे हरे कृष्णा जै जनेद्र